14 मार्च 2018 मेरे और साइंस वर्ड में इंट्रस्ट रखने वाले सारे लोगों के लिए एक बुरा दिन था क्योंकि विग्यान की दुनिया में एक अनोकी छाप चोड़ने वाले स्टिफोन होकिन्स इस दुनिया को छोड़के चले गए वैसे 14 मार्च को हमारे बड़े विग्यानी आइंस्टाइन का बड़े था पट उसी दिन आइंस्टाइन ने अपने साथी होकिन्स को भी बुला लिया वहीं स्टिफोन होकिन्स जिन्होंने ब्रह्मान की दुनिया के बारे में हमें जानकरी दी उन्होंने दुनिया को प्रह्मान के ब्लेक होल्स के बारे में बताया था वो विश्वा के बड़े प्रह्मान विग्यानी और भोतिक विग्यानी थे इतना ही नहीं उन्होंने कही साइन्स किताबे भी लिखी है जिन में A Brief History of Time, The Universe in a Nutshell और The Great Design जैसी किताबे ज्यादा मसूर थी और आज भी है दरशल स्टिफोन ओकिन्स को 21 साल की उम्मुर में एमियोट्रोफिक लेटरल स्क्लेरोसिस ऐलस जैसी खतरनाक बीमारी हो गए थी इस बीमारी में सरीर के नर्व्स जो मास्पेशियों को कंट्रोल करती है वो बंद हो जाती है उस वक्त डोक्टर ने बताया था कि उनके पास सिर्थ 2 से 2,5 साल का वक्त है पर यह सुनने के बाद भी उन्होंने हार नहीं मानी और विग्यान की दुनिया में अपना सहयोग दिया सायर यहीं बात उन्हें इतना बड़ा बनाती है पर आप यह सोच रहे होगे कि यह इतने साल तक कैसे जी पाए इसकी वज़ा यह है कि उनकी डाजेस्टिव सिस्टम और रेस्पिटारी सिस्टम से जूड़ी मास्पेशिया और नियूरोंस के कनेक्शन खराब नहीं हुए थे बलकि दूसरे मास्पेशिया काम करना बंद कर दिये थे ऐसा इस बिनमारी से पिड़त दस में से एक इंसान के साथ ही होता है और स्टिफन उन में से ही एक थे स्टिफन होकिंग्स ने बिग बेंग सिधान और ब्लेक होल्स को समझाने में खास सयोग दिया है होकिंग्स रेडियेशन जैसे सिधान को साबित करके ये बताया कि ब्लेक होल्स भी एक दिन खतम हो सकते है बले ही तब तक यूनिवर्स बहुत ही आगे पहुंच गया होगा उनकी ब्रह्मान के राश्यों से भरी किताब अब ब्रेफ इस्ट्री ऑफ टाइम वो दुनिया पर में बहुत ही मसूर हुई थी होकिंग्स असल में ब्रिटन के रहने वाले थे आलबर्ट अइंस्ट्राइन के बाद होकिंग्स दुनिया के सबसे महान सिधान्तिक भोतिक विज्यानी बने जैसे कि हम जानते कि इस दुनिया में जो भी आता है वो कभी न कभी जाता है पर इस दुनिया से उनके सरी का अंत होता है ना कि उनकी सोच, उनके सितान और उनके कलपना का अंत स्टिफ़न होकिंस भले ही आज हमारे बीच नहीं रहे पर जब भी हम ब्लेक ओल्स को देखेंगे जब भी हम होकिंस रेडियल सन के बारे में पढ़ेंगे तब उनकी कलपनाए हमारे साथ जरूर रहेगी स्टिफ़न होकिंस उन लोगों के लिए ज़्यादा इंस्पिरेशन है जो पेरालाइस दे उन्होंने ये शाबित करके दिखाया है कि खुद भले ही अपनी चेर से हिल डूल ना सके पर उनके विचा उनके खोज ने पुरे प्रह्मान को गिला दिया है तो सर स्टिफ़न होकिंस को आखरी गुटबाई बोलते हुए मैं इस वीडियो को खतम करता हूँ आप दी कमेंट में ज़रूर कुछ बताईए तो मेरे साइंस वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब करके बेल आइकोन प्रेश कर देना मैं मिलता हूँ बाइब